स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel DK study point में। आज हम पढ़ेंगे Class 12 English की बुक का चैप्टर थर्ड, जिसका नाम है Deep Water. दोस्तों चैप्टर शुरू होने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ये चैप्टर विलियम डगलस ने लिखा है। इस चैप्टर में बेसिकली दोस्तों विलियम डगलस अपने चाइल्डहुड के बारे में बताते हैं कि कैसे उन्हें बचपन में पानी का डर था और उन्होंने उस चीज़ से ओवरकम करने के लिए क्या-क्या करना पड़ा। तो आइए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो इस चैप्टर की शुरुआत होती है विलियम डगलस से, जो सोचता है वह स्विम सीखेगा। स्विमिंग सीखने के लिए वह वाई एम सी पूल में जाता है और उसके घर के पास याकीमा नाम की रिवर भी होती है। याकीमा रिवर के कंपैरिजन में वाई एम सी पूल ज़्यादा सेफ था स्विमिंग करने के लिए। वाई एम सी पूल बहुत बड़ा होता है, जहां एक साइड पर दो से तीन फीट गहरा पानी होता है और दूसरी साइड से नौ फीट गहरा पानी होता है। विलियम डगलस को एक्वाफोबिया होता है। एक्वाफोबिया का मतलब दोस्तों पानी का डर, और यह चीज़ बचपन से उसके साथ थी, क्योंकि जब वो एक बार अपने पापा के साथ याकीमा रिवर के किनारे गया था तो वहाँ पर उसके ऊपर से एक वाटर वेव निकल गई थी और वह पानी में डूबने को हो रहा था। तब से उसे एक्वाफोबिया है। यह डर उसके दिल में घर कर चुका है। जब विलियम डगलस वाई एम सी पूल के पास जाता है तो यह पानी का उसका फियर फिर से उजागर हो जाता है और पानी से डरने लगता है। वह अकेला ही पूल के किनारे पर खड़ा होता है और वहाँ पर एक बड़ा लड़का उसको पानी के अंदर धक्का दे देता है और वह जगह पूल की सबसे गहरी एंड होती है और राइटर की बॉडी धीरे-धीरे नीचे जा रही होती है। नीचे जाते जाते वह सोच रहा होता है कि वो पूल की तली तक जाकर अपने आप को पुश करके ऊपर पहुंच जाएगा और ऊपर आते ही स्विम करके नौ फीट वाली से दो फीट वाली साइड पर पहुंच जाएगा। लेकिन दोस्तों इस चीज़ का बिल्कुल उल्टा होता है। डूबते हुए विलियम को नौ फीट नब्बे फीट की तरह लगने लगती है। नीचे जाने के बाद वह बड़ी सी छलांग मारता तो है मगर ऊपर नहीं आ पाता। उसके आसपास का पानी उसको धीरे-धीरे ऊपर की तरफ छोड़ रहा होता है। वह सांस भी नहीं ले पा रहा था और उसकी आवाज़ भी नहीं निकल रही थी। पूल की सतह तक ना पहुंचने के कारण वह घबरा जाता है, उसकी सांस फूलने लगती है और हाथ पैर भी सुन्न हो जाते हैं और वह वापस पानी के अंदर चला जाता है। विलियम बेहोश हो जाता है। जब विलियम की आंखें खुलती हैं तो विलियम पूल की साइड में उल्टा पड़ा होता है। उसके पास में वही लड़का होता है जिसे उसने पानी में पुश किया था। वह कहता है कि मैंने तो छोटा सा मजाक करा था, तुम तो डूबने ही लगे। इस इंसिडेंट का डर विलियम के दिल में बैठ जाता है और वह कभी स्विमिंग पूल के आसपास भी नहीं जाता। कभी अचानक वह स्विमिंग पूल के पास पहुंच जाता है तो उसके हाथ और पैर फूल जाते हैं और सुन्न पड़ जाते हैं।
बहुत दिनों बाद विलियम की स्विमिंग सीखने को इच्छा होती है तो वह एक स्विम इंस्ट्रक्टर को हायर करता है। इंस्ट्रक्टर उसे हफ्ते में पाँच दिन स्विमिंग करवाता था। विलियम के चारों तरफ बेल्ट बांधी जाती थी और बेल्ट में रस्सी भी बंधी होती थी जो पुली से होते हुए स्विमिंग पूल के बाहर जाती थी। उस चीज़ के द्वारा ही विलियम पूल में घूमता था और यह चीज़ तीन महीने तक चलती है। और इंस्ट्रक्टर विलियम को पानी में सांस लेने की कला भी सिखाता है। विलियम इस चीज़ की प्रैक्टिस करता है और उसके बाद उसे पानी में सांस लेने में कोई तकलीफ़ नहीं होती है। इंस्ट्रक्टर उसे अपने पानी में टांगे चलाना भी सिखाता है। विलियम ने यह सब तो सीख लिया, मगर उसका डर ख़त्म नहीं होता। वह अपने डर को ख़त्म करने के लिए वेंटवर्थ जाता है और वहाँ पर वह ट्रिग्स लैंड से जंप करता है तो दो मील की दूरी तय करने के बाद वह स्टैम्पैक आइलैंड पर पहुँच जाता है और जब जाकर उसका पानी का फियर ख़त्म होता है, मतलब उसका एक्वा फियर ख़त्म होता है। दोस्तों, मैं बता दूं आप सबको कि हम सबका एक कंफर्ट जोन होता है, जिस कंफर्ट जोन में हम रहना चाहते हैं, उससे कभी बाहर नहीं निकलना चाहते। और ऐसे ही विलियम डगलस को पानी से डर लगता था तो वो पानी के पास नहीं जाता था क्योंकि वो उसका कंफर्ट जोन था। मगर दोस्तों, जब तक हम मेहनत नहीं करेंगे, प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तो हम उस चीज़ को ओवरकम नहीं कर पाएंगे। जैसे कि एग्जांपल विलियम डगलस ने इंस्ट्रक्टर हायर करके प्रैक्टिस करी, मेहनत करी, पानी में सांस लेना सीखा, जब ही वो अपने फियर को ओवरकम कर पाया। तो दोस्तों, अपने कंफर्ट जोन को हटाइए और मेहनत करके, प्रैक्टिस करके कुछ बड़ा कीजिए। तो दोस्तों, आज ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है और मैं आपको इसके बाद बताऊंगा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम में ज़रूर आएंगे। दोस्तों, ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, how did Douglas overcome his fear of water? कैसे डगलस ने अपने डर को भगाया? तो दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है, how did the instructor turn Douglas into a swimmer? Instructor ने डगलस को स्विमर में कैसे टर्न किया? और दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन है, how did Douglas make sure that he conquered the old terror? Douglas को कैसे यकीन हुआ कि वो अपने पुराने डर को जीत चुका है? और दोस्तों, लास्ट में एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा जो कभी-कभी हमारे प्रीवियस पेपर में भी आया है। I went down down endlessly, now I must go to sleep. तो दोस्तों, जिसको भी इसका आंसर पता है वो comment बॉक्स में टाइप करके बताइए, देखते हैं कितने को इसका आंसर पता है। तो so thank you so much, please like the video, share the video and subscribe the DK Study Point.